आपको समत किचिन में तो आज के पकोड़े ना तुबेसन के हैं ना ही मूंकी दाल के तो हैं ये फिर किस चीज की पकोड़े जानने के लिए चलिए देखते हैं वीडियो प्लीज सब्सक्राइब करें समत किचिन को और इसके साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दें जिससे आपको मेरी लेटेस वीडियो के सारी नोटिफिकेशन मिलेंगी बिल्कुल फ्री में कि तो आपने देखा बिल्कुल सही आज के पकोड़े बनेंगे मसूर की दाल के तो पकोड़े बनाने के लिए मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ यह लैंटिल्स यानि की लाल वाली दाल मसूर की जिसको की मैंने रादबर के लिए था और यह तयार हो गई आपके पास पानी में भीवो सकते हैं और यह है एक से दो मिर्चे और चोटे टुकड़े अतरक के अतरक ज्यादा नीडा लेंगे और इसको मैं ब्लेंडर में डाल के खीश लेती हूं इसमें फोड़ा सा पानी डाल लेती है लिपसे दनी असानी से दाल पिस गई है देखिए ऐसे पेस बना लिया असका अब हम इसको ट्रांस्पर कर लेंगे बड़े बॉल में जालेंगे हम यह वेडी टेबल जिसमें हैं एक बड़ा कटा प्यास एक चमच मतर और यह हैं कॉर्ण और यह हरी धुनिया कटी हुई तो यह सारी चीज़े हम डाल के मिक्स कर लेते हैं मसाले इसमें है नमा यह थोड़ा कोटा हुआ मिर्च लाल मिर्च आप चाहे तो डालें नहीं तो लाबी सकते हैं इसको और यह है वन फोर्थ टी स्पून हमारा चाट मसाला और यह है थोड़ी से अजवाइन एक चुठी अजवाइन तो यह सारी मसाले भी हम इसमें डाल देंगे और इसको इस बैटर को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अब यह हमारा बैटर रेडी है अब हम इसमें जो है तो इनको फ्राई करते हैं पकोड़ों को कि यहां पर मैंने सरसो का तेन डाल के गढ़ाई में अच्छी तरह से गरम कर लिया हूँ तो तेन को चेक करने हैं कि यह हूँ हम डाल देंगे तो फोड़ा से बैटर आगर यह तल रहा है तो इसका मतलब हो गया है कि आप इसके जहां तो फंखोड़ा से अग्जिस्ट करने के लिए फ्लेम को कम कर लेंगे मैं पकोड़े दाना शुरू करते हैं इसमें करने करने के बाद हम पकोड़ों को पलेट देंगे मीजिम करने मस्धे मेरश लखने, करता है कि अभर भी आप like, में यह नो करनी है कि बाद भी करने को τους वी मम करें देंगे नियुक वह बड़ों करते हैं तो यह हमारे मज़़दार पकोड़े के याज होने वाले हैं तोड़ी पेर नहीं इंग अलट के आप कलते रहें हैं अब थोड़ी ती आश को भी कम लग रहे हैं मैं बखा लेकी उसकी भीट यह आपको इसमाजना होगा कि अब आश को बढ़ाना है या बहुत कम करना है या कै करना है इसका हमको बनाते बनाते आईजिया हो जाता है कि का वांच पर कैसे खिपी रखना है जो करते ताथ होती है तभी सही पकोड़े कलते हैं और इंको पलेटे रहें लीप में खोड़ी यह मत बिल्कुल भी और अच्छे क्रिस्प हो जाने तक उनको प्राइ करते हैं इ इसका बिल्कुल अलग है और बहुत अच्छा लगता है तो अब ही पकोड़े हो चुगे हैं मैं इनको निकाल लेती हूँ एक शोकिंग पेपर में या टिशू पेपर रखके जिसे के एक्स्ट्रा इनका ओइल निकल जाए चाट मसाला पाउदर उपर से छिड़क दे और य जो की टेस्ट में बहुत अलग है बहुत अच्छा टेस्ट है इनका अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज सब्सक्राइब करें समत किचिन को और इसके साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दें जिससे आपको मेरी लेटेस वीडियो के सारी करें, थांस FOR वगट झांस वोच्कि एनका की।